वो है PRADHAN MANTRI SURYODAYA YOJANA। PRADHAN MANTRI SURYODAYA YOJANA आपके पेपर में आगे आने वाले सालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब PRADHAN MANTRI SURYODAYA YOJANA एक्चुअल में है क्या, जरा इधर आइएगा। पहली बात यहां पर करना क्या है, सोलर एनर्जी को एडॉप्ट करना है। खास तौर से जो roof top solar power system है वहां, वहां मतलब एक करोड़ घरों में सोलर रूफ टॉप सिस्टम लगाना है। बहुत अच्छी बात है। यहां पर इंडिया में एक एम्बिशियस टारगेट अचीव करना है, 40 गीगावाट रूफ टॉप के बेसिस पर ही पावर जनरेशन कर देंगे। बहुत अच्छी चीज है ये। अब यहां पर स्कीम जो है, यहां पर इससे होगा क्या कि जो इलेक्ट्रिसिटी बिल होगा वो काफी कम हो जाएगा घरों में, और साथ ही साथ एनर्जी में भारत सेल्फ रिलायंस भी हो जाएगा, यानी आत्मनिर्भर भी हो जाएगा अगर इस तरह के ग्रिड सिस्टम लगेंगे। करंटली सोलर कैपेसिटी अगर भारत में देखी जाए तो solar energy hold significant share India total renewable energy capacity which is around a 180 gigawatt. अच्छा है भाई। ओके, और दूसरा, Rajasthan leads the total solar capacity while Gujarat leads in rooftop solar capacity. ये कुछ फैक्चुअल डेटा हैं, इसको एक बार देख लीजिएगा, इससे ज्यादा इसमें जानना नहीं। और वैसे भी आपको पता ही होगा 500 गीगावाट भारत ने रिन्यूएबल एनर्जी का एक टारगेट बनाया है। ये टारगेट भी आपके आने वाले सालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक मिनट में इस पे भी थोड़ी सी बात कर लेता हूं, और अगर किसी ने स्टैटिक क्लास मेरी सुनी है तो शायद वो समझ रहा होगा, उसको यहां पे कुछ बताने की जरूरत है नहीं। देखो जो पिछला, पिछला जो एमएनआरई ने, ध्यान देना, जो पिछला एमएनआरई ने जो रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट बनाया था, देश का जो रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट बना था, रिन्यूएबल एनर्जी जो टारगेट बना था वो क्या बना था 2015 में MNRE, MNRE renewable energy target को लेकर आता। और ये क्वेश्चन फिलहाल मेंस 2016 में भी पूछा गया था उस टाइम में UPSC के एग्जामिनेशंस में। अगर आपने स्टैटिक ठीक से सुना है मेरा तो आप इस चीज को समझ रहे होंगे, हाँ सर ये पूछा गया था। यहाँ ये बोला गया कि भैया 2015 में ये बोला गया कि 2022 तक, 2022 तक बाय 2022 175 गीगावाट, 175 गीगावाट पावर जनरेशन भारत रिन्यूएबल एनर्जी से करेगा। 175 गीगावाट पावर जनरेशन भारत रिन्यूएबल एनर्जी से करेगा, जिसका 100 गीगावाट पावर सप्लाई भारत में सोलर एनर्जी से होगा, जिसका 60 गीगावाट पावर सप्लाई भारत में विंड एनर्जी से होगा, जिसका 10 गीगावाट पावर जनरेशन भारत में बायोमास एनर्जी से होगा, बायोमास एनर्जी से होगा, और अगला 5 गीगावाट पावर जनरेशन भारत में एसएचईपी से होगा। ठीक है, ये रखा गया आपको इसके अंदर। एक बात और बता दूं, इसमें हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट को इंक्लूड नहीं किया गया था।
अब देखिए, आप यहाँ से पूछ सकते हैं सर एसएचईपी का मतलब क्या है? एसएचईपी और एचईपी में एक छोटा सा अंतर होता है, सिर्फ बेसिक कंसेप्ट की प्रॉब्लम है आप लोगों को। स्मॉल हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट और हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट। अगर हाइड्रोइलेक्ट्रिक लिखता है मतलब ये स्मॉल नहीं है, मतलब ये बड़ा वाला है। इसकी कैपेसिटी लेस देन 25 मेगावाट होती है पावर जनरेशन की, और जो हाइड्रोइलेक्ट्रिक होता है उसकी 25 या 25 से ज्यादा होती है, वो होता है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट। इसका मतलब ये जो है वो 25 मेगावाट से कम वाला है कि कुल मिला के 5 गीगावाट भारत में 2022 तक किया जाएगा। अब मुझे नहीं लगता यहां तक आपको कोई दिक्कत है। अच्छा, अब आपको लग रहा होगा सर ये तो समय खत्म हो गया क्योंकि 2022 खत्म। अब सुनो, ऐसा होता है ग्लासगो समिट में, ग्लासगो समिट में यूएनएफसीसीसी की मीटिंग होती है, ठीक है। ग्लासगो, ग्लासगो सुना होगा जिन लोगों ने इन्वायरमेंट ठीक से पढ़ा है, कंसेप्ट्स। ग्लासगो में हमारे honourable prime minister, honourable prime minister है, honourable prime minister Shri Narendra Modi ji है ना, नरेंद्र मोदी जी जाते हैं और वहां पे पूरा अनाउंसमेंट होता है कि भैया देखो, ये चीज मैं आपको 2021-22 की बता रहा हूं, ठीक है, ये 2021-22 का न्यूज बता रहा हूं। ये बोला जाता है कि भाई देखो, हम 2030 तक, हम 2030 तक यानी बाई 2030 तक हम 500 गीगावाट पावर जनरेशन भारत में रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट करेंगे। और शायद आपने सुना होगा, फिलहाल वो इन्वायरमेंट के टॉपिक में आप देखोगे, मुझसे सुनोगे दोबारा, अगर स्टैटिक आपने मेरे से नहीं सुना है, यहीं पर पंचामित्र वगैरह का कभी कंसेप्ट आया था। और यहां पर 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी में कुछ चीजें भी हैं जहां 280 गीगावाट भारत सोलर एनर्जी से करेगा और 140 गीगावाट जो होगा भारत वो विंड एनर्जी से करेगा। बाकी और के बारे में डिटेल अभी ऑफिशियली नहीं दिया गया। हां, लेकिन एक चीज जरूर बोलूंगा, यहां पर, यहां पर एचईपी को इंक्लूड किया गया है जो कि यहां पर नहीं था। इस चीज को पहले ठीक से देख लो, यहां पर कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है, यहां पर कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इन चीजों को ठीक से समझना। मैंने बोला था आपको कि कंसेप्ट्स के साथ मैं लेके चलूंगा, आप इसको फैक्ट समझिए, मैं इसको तो विषय समझता हूं। बिल्कुल उसी तरह जैसे आप लोग हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी और ज्योग्राफी को सब्जेक्ट समझते हैं, वैसे ही मुझे साइंस, टेक और एनवायरनमेंट भी एक विषय की तरह दिखता है, इसमें भी पूरे के पूरे कंसेप्ट्स हैं। ये हो गया बच्चा आपका नया टारगेट जो हमें अचीव करना है। अब इधर आओ, ठीक है ना, ये थोड़ा सा एक एनर्जी था जो आपको बताना था, मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। अब आपको लिए चलते हैं कुछ इंप्रूव्ड तरह के सोलर पैनल की तरफ, ठीक है। तो ये है भारत का, India aims to achieve the 500 gigawatt Okay 500 gigawatt power generations by 2030 ये जो था पूरा बता दिया, इसमें कितना सोलर है। अच्छा एक बात बताओ, आपने जो 2022 देखा टारगेट जो अचीव करना था और जो 2030 देखा, इनमें सबसे ज़्यादा टारगेट किसका है? सोलर एनर्जी का। इसका सीधा मतलब है कि पूरे रिन्यूएबल एनर्जी में सबसे ज़्यादा अगर किसी की कैपेसिटी भी है तो भारत में क्या दिख रहा है? सोलर एनर्जी की। ऐसे भी आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, आपको दिख रहा होगा, नहीं तो भैया हर केस में सोलर एनर्जी को नंबर वन पे क्यों लाया जा रहा है?